Hello everyone, welcome back to Richa's Manor. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ vrat ka khana. जी हाँ, आलू टमाटर की लजीज चटपटी सब्जी और उसके साथ हम बनाएंगे singhade k aate की पूड़ी। बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट बनती है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। तो सब्जी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 3 मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू और इनको हमें चाकू से न काट कर हाथों से तोड़ना है। तो आप देख सकते हो कुछ छोटे और कुछ बड़े साइज़ में मैंने इनको हाथों से तोड़ लिया है। इससे सब्जी का टेस्ट काफ़ी अच्छा आ जाता है। फिर मैंने लिए हैं 3 मीडियम साइज़ के टमाटर, 4 से 5 हरी मिर्चें और 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा अदरक का, और तीनों को मिलाकर पेस्ट बना लिया है, मिक्सर में पीस लिया है। इसके साथ चाहिए हमें vrat ka masala. इसकी रेसिपी मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, बट फिर भी मैं यहाँ पर आपको इसके इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट दे देती हूँ। साथ में चाहिए हमें देसी घी, जीरा, साबुत जीरा और सेंधा नमक, क्योंकि हम vrat ka khana बना रहे हैं इसलिए हमें सेंधा नमक चाहिए होगा। तो यहाँ पर मैंने कुकर गैस पर चढ़ा लिया है और मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप ये सब्जी कुकर में बनाएं, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। कढ़ाई में उतना अच्छा घुटी हुई सब्जी नहीं बन पाती है। तो यहाँ पर मैंने 2 से 3 बड़े चम्मच देसी घी का यूज़ किया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ 1 छोटा चम्मच जीरा। जीरा जब थोड़ा सा क्रैकल हो जाएगा तब हम इसमें जो पेस्ट बनाकर हमने रखा टमाटर वाला, तो उसको हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे घी के साथ। साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे सेंधा नमक। तो यहाँ पर मैं अभी 2 छोटे चम्मच सेंधा नमक डाल रही हूँ और उसके बाद सब चीज़ों को मिला देंगे और मिलाने के बाद हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे, क्योंकि टमाटर अच्छे से जो है पक जाएं, इनमें जो कच्चापन है वो चला जाए, इसके लिए हम तेज़ आंच पर इसको चढ़ा देंगे और जब सीटी आने लग जाएगी तब हम आंच को कम कर देंगे और इसी तरीके से धीमी धीमी आंच पर 5 मिनट कुकर का ढक्कन लगे हुए ही हमें इसको पकने देना है टमाटर को। तो 5 मिनट के बाद हमें गैस नहीं बंद करनी है, बस इसी तरीके से सीटी को जो है इसको उठा लीजिए और इसका स्टीम पूरा निकाल लीजिए बाहर और ढक्कन को खोल लेना है हमें। तो ये देखिए टमाटर अच्छी तरीके से फूल चुका है, पक चुका है और इसका जो कच्चापन रहता है वो भी सारा जा चुका है। अब इसके अंदर हम मिलाएंगे vrat ka masala. तो ये 2 छोटे चम्मच मैं यहाँ पर vrat ka masala डाल रही हूँ इसमें और उसके बाद इसको मिक्स करेंगे टमाटर के साथ अच्छी तरीके से। इसको थोड़ी देर हमें भूनते रहना है जिससे कि टमाटर का जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। और आप देख सकते हो ये भूनने के बाद अब टमाटर सूख चुका है। इसके अंदर हम थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और उसके बाद इसके अंदर हम जो हमने आलू तोड़कर रखे हुए हैं बॉयल, उनको इसमें डाल देंगे और अच्छी तरीके से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। आलू डालने के बाद हमें 2 से 3 मिनट इसको भून लेना है मसाले के साथ।
तो इस तरह से इसको चलाते रहें। तो 2 से 3 मिनट करीब हो चुके हैं और अब इसके अंदर हम पानी को ऐड करेंगे। तो अभी मैं 1 गिलास पानी पहले ऐड करके देख रही हूँ, अगर इसकी कंसिस्टेंसी सही रहेगी तो ठीक है, वरना हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे। तो मुझे लग रहा है थोड़ा सा पानी की ज़रूरत अभी और है, तो यहाँ पर मैंने चौथाई गिलास पानी अभी और यूज़ किया है और इतना बच गया है। देखिए आधा गिलास मैंने लिया था, तो चौथाई गिलास पानी मैंने और यूज़ किया है। और अब मैं ढक्कन लगा दूँगी और एक सीटी आने के बाद मैं आँच को कम कर दूँगी और फिर 6 से 7 मिनट के बाद मैं गैस को बंद कर दूँगी। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है, स्टीम निकल चुकी थी कुकर की। मैंने कुकर खोल लिया है और अब इसमें मैंने धनिया डाल दिया है और जितना ज़्यादा आप धनिया डालेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी लगती है। तो अब बारी आती है बनाने की singhade k aate की पूरी, तो चलिए उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी बोल में सिंघाड़े का आटा ले लिया है और इससे करीब 10 से 12 मीडियम साइज़ की पूरियाँ बन जाएंगी। और इसमें मैं कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ। साथ में इसमें हमें डालना है बॉयल्ड किया हुआ आलू, इसको मैं ग्रेट करके डाल रही हूँ अच्छी तरीके से। थोड़ा सा मिक्स करके देख लेते हैं कि इतना काफ़ी है या फिर और लगेगा। तो मुझे लग रहा है कि अभी एक छोटा सा आलू और लगेगा, तो मैं एक और आलू इसमें ग्रेट करके डाल रही हूँ। ध्यान रखिएगा कि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़ी हो, एकदम अच्छे से मैश किया हुआ आलू हो। अगर आप हाथ से भी कर रहे हो तो बहुत ही अच्छे से बारीक सा मैश कर लीजिए। इसके बाद अच्छी तरीके से इसको पहले हम आटे के साथ मिक्स करेंगे आलू को, और उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा सा करते हुए पानी डालेंगे और इसका आटा लगाएंगे। और आटा इसका हमें लगाना है ना बहुत ही ढीला ना बहुत ज़्यादा टाइट, बट थोड़ा सा इसका हमें सख्त आटा ही लगाना है। पानी एक साथ नहीं डालें वरना ये आटा बहुत जल्दी गीला हो जाता है। आप थोड़ा थोड़ा करके पानी मिक्स करें और आटे को घुमाते हुए गूंदने की कोशिश करें तो ये आसानी से गूंद जाएगा। अगर आप शुरू में ही ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ये फिर बेलना मुश्किल हो जाएगा इसको। तो आटा हमारा गूंदकर तैयार हो चुका है और आप देख सकते हो कि ये कितना सख्त मैंने लगाया है। तो इसको अब हम ढककर 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। और यहाँ पर मैंने देसी घी का यूज़ किया है, घी गर्म हो चुका है और पूड़ियाँ बेल लेते हैं अब। तो थोड़ा सा सूखा सिंघाड़े का ही आटा मैंने यहाँ पर लिया है और चूँकि vrat ka khana बना रहे हैं हम, इसलिए मैंने यहाँ पर देसी घी का यूज़ किया है। बहुत ही आसानी से बेल जाता है, आप देख रहे होंगे जैसे कि हम गेहूं का आटा बेलते हैं उसी तरीके से बहुत ही आसानी से इसकी पूरियाँ बेल जाती हैं। बस आप ध्यान रखिए कि बहुत ज़्यादा गीला नहीं हो आटा।
इसी तरीके से बाकी की पूरियाँ भी बेल लेंगे हम। तो मैंने 4 पूरियाँ यहाँ पर बेल ली हैं। चलिए इनको फ्राई करते हैं। छोटा सा मैंने आटा डालकर देखा, घी हमारा हो चुका है और इसमें पूरियाँ डालकर हल्का सा प्रेस करते हुए सब तरफ से इसको फ्राई करेंगे। और आप देख सकते हो कितनी अच्छी फूली हुई पूरी बनकर तैयार हुई है। इसी तरीके से बाकी की पूरियाँ भी हम डाल लेंगे घी में और उनको फ्राई करेंगे और सारी पूरियाँ हमारी एकदम फूली फूली सी बनकर तैयार होंगी इसी तरीके से। तो तैयार हो चुकी हैं हमारी सारी पूरियाँ और ये आलू और टमाटर की लटपटी सी सब्जी एकदम चटपटी सी। तो आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना।